हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, वो भी काफ़ी दिनों बाद। तो दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो जो आज के टाइम में बहुत ही प्रसिद्ध जो एक पंडित, आप एक कह सकते हो शास्त्री बोल सकते हो, जितेंद्र कृष्ण शास्त्री के बारे में होने जा रही है। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि पंडित जितेंद्र कृष्ण शास्त्री जी का जन्म, जिसे हम Bageshwar Dham के जो पीठाध्यक्ष हैं, जो गुरु हैं, उनके बारे में है। आज हम उनकी शिक्षा और उनका जन्म कहाँ पर हुआ है और उनके परिवार में कौन-कौन से सदस्य हैं, उनके बारे में इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे और वो कैसे इस पद्धति पर विराजमान हुए हैं, इस पद्धति पर जो उन्हें आज के टाइम में मिली हुई है, कैसे यहाँ तक पहुँचे, इसके बारे में वीडियो की शुरुआत में हम बताएंगे। तो चलिए वीडियो को जो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो आज के टाइम में आपने देखा ही होगा कि कितनी वीडियोस और कितने प्रवचन हमें सुनने को सोशल मीडिया पर देखने को मिलते हैं कि Bageshwar Dham सरकार जितेंद्र शास्त्री आज उसके बारे में ये बताया, आज उसके बारे में ये बताया। तो आज हम जितेंद्र शास्त्री जी के जीवन के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ रूबरू और कुछ बताना चाहेंगे। तो Bageshwar Dham सरकार जितेंद्र शास्त्री का जन्म 4 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के कड़ागंज गांव में हुआ और इसी स्थान पर हनुमान जी को समर्पित प्राचीन मंदिर भागेश्वर धाम है। जितेंद्र कृष्णा शास्त्री के दादाजी पंडित भगवान दास गर्ग ने चित्रकूट के एक निर्मोही अखाड़े में दीक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने Bageshwar Dham का जितेंद्र दरबार किया था, मतलब उन्होंने पूरी भक्ति से जो अपना कारोबार किया था वहाँ पे अखाड़े में, जब वो अपने जो भी वहाँ पे उस टाइम के अनुसार जो भी वहाँ पे प्रक्रिया करते थे। जितेंद्र कृष्ण शास्त्री के दादाजी भगवान दास गर्ग भागेश्वर धाम में दरबार लगाते थे। कहा जाता है कि जितेंद्र शास्त्री के पिताजी राम कृपाल गर्ग नशे के आदी थे और वे Bageshwar Dham का काम बिल्कुल भी नहीं करते थे। इनकी माताजी का नाम सरोज गर्ग है, जो कि एक गृहिणी है। जितेंद्र कृष्ण शास्त्री के छोटे भाई का नाम शालिग्राम गर्ग है, जो कि Bageshwar Dham का कामकाज अभी के टाइम में संभालते व देखते हैं। जितेंद्र कृष्ण शास्त्री ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गड़ा गांव के सरकारी स्कूल से की। फिर उन्होंने बीए की डिग्री प्राप्त की। हालांकि कुछ लोगों का कहना यह है कि जितेंद्र शास्त्री केवल आठवीं ही कक्षा को पास कर चुक कर पाए हैं। जितेंद्र कृष्ण शास्त्री जब बारह वर्ष के थे तभी वे प्रवचन देना शुरू कर दिए थे।
Bageshwar Dham सरकार जितेंद्र शास्त्री पर बालाजी की असीम कृपा है और उन्हें कई सिद्धियाँ भी प्राप्त है, ऐसा माना जाता है। बाकी इसका कोई हम साइंटिफिक प्रूवन नहीं बता सकते कि एक्चुअल में वो वर्क करता है नहीं करता है। बाकी जो वीडियोस के माध्यम से या जो जितनी भी डिटेल्स हमने इस वीडियो के लिए निकाली है, वहाँ से हमें पता चला है, तो हमने आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश करी है। तो अगर हम बात करें इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में कि भागेश्वर धाम पीठ है क्या, तो मध्य प्रदेश के भागेश्वर धाम के पीठाध्यक्ष Bageshwar Dham के जितेंद्र कृष्ण शास्त्री की चर्चा देश भर में आपने सुनने को मिली होगी। एक्चुअली में वो क्या करते हैं, एक पर्ची निकाल कर भक्तों की समस्याओं का समाधान करते हैं, जो कि वो उनके भक्तों के बताने से पहले ही वो लिखकर अपने पर्चे पर रखते हैं और उसके बाद वो अपने ही भक्तों को बताते हैं और उनका सोल्यूशन या समाधान देते हैं। भारत के वैसे साधु संत और बाबाओं में पंडित जितेंद्र कृष्ण शास्त्री सबसे अधिक चर्चा में अभी के टाइम में रह रहे हैं। Bageshwar Dham वाले जितेंद्र शास्त्री की चर्चा देश भर में काफ़ी फैली हुई है। आज आपको बताएंगे कि जितेंद्र शास्त्री की जो हमने डिटेल्स बताई है वो कितनी सच है, कितनी अच्छे से उन्होंने इसके बारे में बताया है। वैसे हम बात करें कि जितेंद्र शास्त्री के बारे में कि यह मूल रूप से मध्य प्रदेश में रहने वाले हैं। कहा जाता है कि Bageshwar Dham सरकार के पीठाध्यक्ष जितेंद्र कृष्ण शास्त्री को हनुमान जी की साक्षात दर्शन होते हैं। अपने उनके चमत्कार के कारण ही महाराज शास्त्री दुनिया भर में जाने जाते हैं। ये अपने भक्तों की समस्याओं का, जैसे मैंने आपको पहले अभी बताया है कि पर्ची द्वारा ही बताते हैं, समाधान देते हैं और वो पहले से ही लिख लेते हैं। उनकी जो पहले की लिखने की कला है उससे ही वो बड़े ही प्रचलित है कि अगर आप वहाँ पे जाते हो तो अगर आपकी समस्या के बारे में उनको पहले से ही लिखा हुआ मिलता है तो आप वैसे ही एक्साइटेड हो जाओगे कि इनको मेरे बारे में कैसे पता है। तो ऐसा माना जाता है कि जो लोग भक्त Bageshwar Dham में अर्जी लगाते हैं वो सभी समस्याओं को उपाय जितेंद्र शास्त्री एक कागज़ पर लिखकर बताते हैं, जिससे आपको बेनिफिट हो सके या जिस भी कारण आप वहाँ पे अपनी इच्छा के लिए जा रहे हो। तो ऐसे ही आज के टाइम में बहुत सारा जो चमत्कार देखने को मिलते हैं, आप इसे चमत्कार कहो, अंधविश्वास को, पर ये है। हालांकि जितेंद्र कृष्ण शास्त्री विवादों से भी घिरे रहते हैं। कई लोग उनके इस उपाय को चमत्कार बताते हैं और कई लोग इसको अंधविश्वास या पाखंड बताते हैं। लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं किया जा सकता कि लाखों करोड़ों भक्तों की महाराज जितेंद्र शास्त्री पर श्रद्धा है। आज के टाइम में आप सत्संगों में देख सकते हो पंडाल भरे के भरे रहते हैं, तो कुछ ना कुछ तो रीज़न या कुछ ना कुछ राज छिपा होगा जो इतनी दुनिया उनकी दीवानी है। तो दोस्तों, आपको यह पाखंड लगता है या उसकी कोई अपनी कला या भगवान की दी हुई कुछ अद्भुत चमत्कार, तो आप एक कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।